You have a gift. You know how to survive.
Take off your clothes.
Welcome to movies stories explanation. आज हम आपके लिए लाए हैं साल दो हज़ार अठारह में रिलीज हुई फिल्म Red Sparrow. इस मूवी में आप देखेंगे कि रशियंस कितनी खतरनाक ट्रेनिंग के साथ अपनी लड़कियों को जासूस बनाते हैं और ऐसी ही एक लड़की डोमिनिका पर बेस्ड है आज की मूवी। मूवी स्टार्ट होती है एक लड़की डोमिनिका को देखते हैं। डोमिनिका अपनी फैमिली की अकेली अर्निंग मेंबर होती है। डोमिनिका की मॉम की तबीयत बहुत खराब रहती थी। आज भी डोमिनिका अपनी मॉम का चेकअप कराने के लिए उन्हें हॉस्पिटल लाई थी। हॉस्पिटल से वो लोग घर आ जाते हैं और डोमिनिका अपने काम पर चली जाती है। वो एक डांसर होती है। डोमिनिका अपना डांस परफॉर्मेंस शुरू कर देती है। दूसरी तरफ हम नेट नैश नाम के आदमी को देखते हैं। नैश का आदमी उसे कुछ देता है और उससे कुछ ले लेता है। उन्हें ऐसा करते हुए पुलिस ने देख लिया था, पर पुलिस नैश के दोस्त को पकड़ ना ले इसीलिए नैश ने गोली चला दी थी और पुलिस वाले उसके पीछे लग जाते हैं। नैश पुलिस वालों से बचकर भागते हुए अमेरिकन एम्बेसी आ जाता है। एम्बेसी में वो अपने आप को सरेंडर कर देता है। दूसरी तरफ डोमिनिका अपने पार्टनर के साथ डांस कर रही होती है। गलती से उसका पार्टनर उसके पैरों के ऊपर कूद जाता है। डोमिनिका का पैर टूट जाता है। डोमिनिका को हॉस्पिटल लाया जाता है जहां पर उसके पैरों की सर्जरी होती है। अमेरिकन एम्बेसी में पता चलता है नैश एक अमेरिकन सी आई ए जासूस होता है। नैश जिससे मिलने गया था उस आदमी का कोड नेम होता है मार्बल। वो अमेरिकन जासूस होता है जो रशियंस की सेना में शामिल होता है। नैश के सीनियर्स उसे अमेरिका वापस जाने को कहते हैं। रशियन स्पाई एजेंसी के डेप्यूटी डायरेक्टर जो डोमिनिका के अंकल होते हैं वो डायरेक्टर और जनरल से मिलने आए थे। डेप्यूटी डायरेक्टर का नाम इवान होता है। डायरेक्टर उन्हें रात वाले हादसे के बारे में बताते हैं। कहते हैं वो अमेरिकन जासूस तो अमेरिका चला गया, पर जो दूसरा आदमी जो हमारी ही एजेंसी में शामिल है हमें उसे ढूंढना होगा। डोमिनिका को डॉक्टर से पता चलता है कि वो आज के बाद कभी डांस नहीं कर पाएगी। उसको इस बात से बहुत दुख होता है। इस घटना को तीन महीने बीत जाते हैं। डोमिनिका के घर पर उसके अंकल इवान मिलने आए होते हैं। उसके अंकल बताते हैं तुम्हारा डांस पार्टनर तुम्हारे पैरों पर जान करके कूदा था ताकि तुम्हें बाहर करने के बाद वो अपनी गर्लफ्रेंड को तुम्हारी जगह ला सके। ये जानने के बाद डोमिनिका अपने डांस पार्टनर से मिलने जाती है। वो देखती है उसका पार्टनर अपनी गर्लफ्रेंड के साथ लॉकर रूम में नहा रहा होता है। डोमिनिका एक लोहे के डंडे से उन दोनों को बहुत मारती है। डोमिनिका अपने अंकल के पास आई होती है। वो कहती है आपने कहा था आप हमारी मदद करेंगे। वो कहते हैं उसके लिए तुम्हें मेरी मदद करनी पड़ेगी। हमें अंडरवर्ल्ड डॉन दिमित्री के बारे में जानकारी इकट्ठा करनी है। तुम उसका भरोसा जीतो, होटल जाकर उसे सीड्यूस करो। डोमिनिका इस काम के लिए मना कर देती है। फिर उसके अंकल कहते हैं कि अगर तुम देश के काम आती हो तो तुम्हारी माँ के इलाज का खर्चा हम लोग उठाएंगे और तुम्हें भी कोई प्रॉब्लम नहीं आने देंगे। डोमिनिका उनकी बात मान जाती है। डोमिनिका तैयार होकर होटल में आ गई होती है। दिमित्री खुद चलकर उसके पास आता है। दिमित्री उससे बात करना शुरू कर देता है और डोमिनिका उसे सीड्यूस करती है। वो डोमिनिका को अपने रूम में ले आया होता है। वो डोमिनिका को अपने कपड़े उतारने को कहता है। डोमिनिका को वैसा ही करना पड़ता है। फिर वो डोमिनिका को पकड़कर उसके साथ जबरदस्ती करने लगता है। वो उसकी इज्जत लूट लेता है। वो दरवाजे की तरफ देख रही होती है पर वहाँ से कोई नहीं आता। थोड़ी देर बाद एक आदमी पीछे से आकर दिमित्री का गला काट देता है। वो डोमिनिका को बचाकर अपने साथ ले जाता है। वो भी एक जासूस होता है। डोमिनिका के अंकल यहाँ पर आते हैं। वो कहती है आपको पता था कि अगर मैं उसके साथ कमरे में जाऊंगी तो क्या होगा। अंकल कहते हैं अगर मैं तुम्हें पहले बता देता तो तुम वहाँ जाती ही नहीं। उसकी इज्जत लुट जाने से उसके अंकल को कोई फर्क नहीं पड़ा होता है। वो कहते हैं अब तुम हमारे काम करने के तरीके के बारे में जान गई हो तो तुम्हारे पास दो रास्ते हैं, या तो तुम एक स्पैरो बन जाओ वरना तुम्हें मार दिया जाएगा। डोमिनिका जासूस बनने के लिए तैयार हो जाती है। वो स्पाई स्कूल की मेट्रन से मिलती है। मेट्रन कहती है तुम्हें यहाँ पर अपने दुश्मन को बहका कर उसकी जानकारी निकालने की ट्रेनिंग दी जाएगी। उन्हें लॉक खोलना, सीड्यूस करना, ये सब सिखाया जा रहा था। डोमिनिका शावर ले रही होती है, तभी उसका साथी कैडेट उसका रेप करने की कोशिश करता है। डोमिनिका शावर का हैंडल तोड़कर उसे बहुत मारती है। रशियन एजेंसी को पता चलता है कि नैश को बुडापेस्ट भेज दिया गया है। डोमिनिका और साथी कैडेट को जनरल के सामने पेश किया जाता है। जनरल डोमिनिका से पूछते हैं तुमने उसे रोका क्यों? डोमिनिका कहती है मैं देश की कर्जदार हूँ, उसकी नहीं। मेट्रन डोमिनिका को कहती हैं कि ये सब तुम्हारी ट्रेनिंग का ही हिस्सा है। साथी कैडेट को बुलाकर डोमिनिका से कहती हैं इसे जो चाहिए इसे दे दो। डोमिनिका अपने सारे कपड़े उतार कर उसकी आंखों में देखने लगती है। वो कैडेट उसके साथ कुछ नहीं कर पाता और वहाँ से चला जाता है। ये जनरल भी देख रहे होते हैं। डोमिनिका अपनी ट्रेनिंग खत्म करके घर वापस आ गई होती है। डोमिनिका को उसके अंकल कॉल करके मिलने के लिए बुलाते हैं। डोमिनिका के जाने पर वो बताते हैं रशियन एजेंसी में एक गद्दार है जिसे ये अमेरिकन नैश जानता है। ये अभी बुदापेस्ट में है, तुम इससे मिलो, इससे नजदीकियां बढ़ाओ और उस गद्दार का नाम पता करो। वो डोमिनिका को एक नया नाम और नई आइडेंटिटी देते हैं। डोमिनिका बुदापेस्ट आ जाती है। यहाँ पर वो अपने रूम पार्टनर से मिलती है, वो भी एक जासूस होती है। डोमिनिका उसी स्विमिंग पूल को ज्वाइन कर लेती है जिसमें नैश आया करता था। वहाँ पर वो अपना असली नाम ही बताती है। वो स्विमिंग पूल में जा रही होती है। नैश उसे मुड़कर देखता भी है। डोमिनिका स्विम करके बाहर आती है। नैश उसे रोककर उससे बात करने लगता है। डोमिनिका बताती है वो एम्बेसी में ट्रांसलेटर का काम करती है। नैश बताता है वो एक काउंसलर है। डोमिनिका अगले दिन स्विमिंग पूल आई होती है। वो देखती है पूरा पूल खाली होता है। डोमिनिका रिसेप्शन पर अपनी आईडी मांगती है। रिसेप्शन वाली लेडी बताती है आपकी आईडी गुम हो गई है। उसकी आईडी नैश ने चुराई होती है। वो जान जाता है कि वो एक जासूस है और यहाँ मार्बल का पता लगाने आई है। नैश कहता है वो हमारे काम आ सकती है, वो रशियन एजेंसी के डेप्यूटी डायरेक्टर की भतीजी है। डोमिनिका एक फंक्शन में आई होती है। यहाँ पर उसे अपनी रूम पार्टनर भी दिखती है। तभी नैश पीछे से आकर उसे डोमिनिका कहता है। वो कहती है मतलब तुमने मेरी आईडी चुराई थी। दोनों आपस में बात करते हैं। इनकी बातों से पता चलता है कि दोनों एक दूसरे की सच्चाई जानते हैं। नैश उसे अगले दिन डिनर के लिए बुलाता है। डोमिनिका घर आकर अपने रूम पार्टनर के रूम की तलाशी लेती है। उसे उसके मिशन के बारे में कुछ चीजें पता चल जाती हैं। नैश होटल में डोमिनिका का इंतजार करता है पर वो नहीं आई होती है। वो होटल के बाहर ही छुपी होती है। नैश जब वहां से घर वापस आने लगता है वो उसका पीछा करते हुए उसके घर आ जाती है। डोमिनिका पूछती है तुमने उस दिन पार्क में गोलियां क्यों चलाई थी? नैश कहता है एक दोस्त की जान बचाने के लिए। डोमिनिका उसे किस करती है, उसे सीड्यूस करने की कोशिश करती है पर नैश उसे घर वापस भेज देता है। सुबह होने पर डोमिनिका नैश के घर गई होती है। वहां से नैश के ड्रिंक किए हुए ग्लास को अपने साथ ले आती है। घर आकर देखती है उसके अंकल उससे मिलने आए थे। अंकल केस के बारे में पूछते हैं तो डोमिनिका बताती है अब उसको मुझ पर भरोसा होने लगा है। ये सुनकर इवान बहुत खुश होता है और वहां से चला जाता है। डोमिनिका बाहर से घर वापस आती है। वो देखती है उसकी रूम पार्टनर का रूम खुला होता है। वो रूम के अंदर जाती है तो एक रशियन एजेंट उसका गला पकड़कर उसे मार्टा की लाश दिखाता है। कहता है ये राज उगलने का नतीजा है। डोमिनिका मार्टा के मिशन के बारे में जान गई थी। उसने ये बात अपने अंकल को बता दी थी, इसीलिए उसके अंकल ने एक एजेंट भेजकर मार्टा को मरवा दिया था। डोमिनिका नैश के घर आई होती है। उसे अपनी रूम पार्टनर के बारे में बताती है। नैश कहता है वो एक स्पैरो थी और तुम भी, पर मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि तुम्हारे अंकल तुम्हें इस दलदल में कैसे धकेल सकते हैं। डोमिनिका उसे अपनी पूरी कहानी बताती है। वो कहती है मार्टा के साथ जो हुआ वो एक चेतावनी है, अगर मैंने उनका काम नहीं किया तो मेरे साथ भी यही होगा। नैश पूछता है क्या चाहते हैं वो लोग? डोमिनिका बताती है तुम्हारे दोस्त का नाम। नैश उसे कहता है तुम मेरे साथ शामिल हो जाओ, मुझे उनकी जानकारी दो। डोमिनिका कहती है मैं उनके लिए जो काम करती हूँ तुम्हारे लिए भी यही काम करूँ तो दोनों में अंतर क्या है? नैश कहता है जो तुम नहीं चाहती हो मैं तुमसे वो करने को कभी नहीं कहूँगा। डोमिनिका सोने चली जाती है। रात हो जाने पर उसकी आंख खुलती है। डोमिनिका नैश के पास जाकर पूछती है मैं तुम पर भरोसा कर सकती हूँ, जिस पर वो हाँ बोलता है। वो दोनों इंटीमेट हो जाते हैं। डोमिनिका नैश का साथ देने के लिए तैयार हो जाती है। डोमिनिका नैश के ऑफिस में होती है।
जहां पर उसका लाई डिटेक्शन टेस्ट होता है कि कहीं वो अमेरिकन्स को धोखा तो ना दे। वो टेस्ट में पास हो जाती है। डोमिनिका उनसे कहती है मैंने वियना में एक अकाउंट खुलवाया है, आपको उसमें तीस हजार डॉलर्स डालने होंगे। वो उन्हें मार्टा के मिशन की जानकारी दे देती है, जिससे उन्हें उस पर और भरोसा हो जाता है। डोमिनिका मार्टा के मिशन के तहत लंदन आई होती है। वहाँ के होटल रूम में वो यू एस ए की चीफ ऑफ स्टाफ से मिलती है। उन्हें बताती है मुझे मार्टा ने भेजा है। डोमिनिका उन्हें पैसे देती है और वो उन्हें सिक्योरिटी सिस्टम के कोड्स दे देती हैं। डोमिनिका उनके दिए हुए कोड्स को अपने पास रखे हुए नकली कोड्स से बदल देती है। उसे ऐसा करते हुए अमेरिकन्स देख रहे थे। वो ऐसा इसीलिए कर रही थी कि उनका भरोसा जीत सके। डोमिनिका वहां से चली जाती है। नैश रूम में जाकर डिस्क कलेक्ट कर लेता है। चीफ ऑफ स्टाफ होटल के बाहर आती हैं तो एक्सीडेंट में उनकी मौत हो जाती है। डोमिनिका को एक एजेंट बताता है कि उसे रशियन डायरेक्टर ने बुलाया है। डोमिनिका रशिया चली जाती है। डोमिनिका को रशियन एजेंसी में लाया जाता है। यहाँ पर उससे पूछा जाता है कि चीफ ऑफ स्टाफ के बारे में अमेरिका को कैसे पता चला। वो कहती है मुझे नहीं पता। फिर उसे टॉर्चर करना शुरू कर दिया जाता है। वो लोग उसे बहुत मारते हैं पर वो उन्हें कुछ नहीं बताती। डोमिनिका ने इतना टॉर्चर सहने के बाद भी कुछ नहीं बताया होता है। उसके अंकल इवान उससे मिलने आए होते हैं। तब वो उन्हें बताती है कि मैंने जो कुछ भी किया है सिर्फ अमेरिकन्स का भरोसा जीतने के लिए किया है। उन्हें अब मुझ पर यकीन होने लगा है। आप मुझे वापस भेज दो, मेरा मिशन अभी अधूरा है। उसके अंकल डोमिनिका की बात सुनकर डोमिनिका को घर जाने देते हैं। इवान डोमिनिका के बारे में डायरेक्टर और जनरल से बात करने गए थे। इवान अपने घर पर वापस आते हैं तो वो देखते हैं डोमिनिका उनके घर के अंदर ही बैठी होती है। डोमिनिका पूछती है आपने मेरे बारे में बात करी? वो कहते हैं बात हो चुकी है, तुम बुदापेस्ट जा सकती हो। डोमिनिका बुदापेस्ट आकर नैश से मिलती है। नैश उसे देखते ही गले लगा लेता है। नैश उससे पूछता है कि उन्होंने तुम्हें छोड़ा कैसे? बताती है मैंने उनसे कहा कि मैंने अमेरिकन्स का भरोसा जीत लिया है और अब तुम हमें उस जासूस का नाम बता सकते हो। नैश कहने लगता है तुम जानती हो ऐसा नहीं हो सकता। वो कहती है मुझे पता है। तब डोमिनिका उसे कहने लगती है कि तुम मुझे अमेरिका भेज दो और मेरी माँ को भी वहाँ भिजवा देना। मेरे एक बैंक अकाउंट में तुम ढाई लाख डॉलर्स डलवा देना, वो मेरा सेटलमेंट अमाउंट होगा, जिसके लिए नैश भी मान जाता है। डोमिनिका रात में सो रही होती है। उसकी आंख खुलती है। वो देखती है नैश उसके बगल में नहीं होता है। वो उठकर रूम से बाहर आती है। तब देखती है एक एजेंट ने नैश का गला पकड़ा होता है। डोमिनिका नैश के पास जाकर उसके हाथ और पैर बांध देती है। वो एजेंट नैश को टॉर्चर करना शुरू कर देता है। नैश के कुछ न बताने पर डोमिनिका मशीन खुद मांगती है और उसे टॉर्चर करने लगती है। डोमिनिका जैसे ही देखती है उस एजेंट का ध्यान दूसरी तरफ होता है, वो उसी पर हमला कर देती है। तुरंत नैश के हाथ और पैर खोलने लगती है। वो एजेंट डोमिनिका पर हमला करके उसे जख्मी कर देता है। नैश चाकू लेकर एजेंट पे हमला करता है। एजेंट नैश को भी जख्मी कर देता है। डोमिनिका एजेंट पर हमला करती है और उसे जान से मार देती है। नैश उसे कहता है एम्बेसी में फोन लगाओ। उसके बाद डोमिनिका भी बेहोश हो जाती है। डोमिनिका को होश आता है तब वो हॉस्पिटल में होती है। वो रूम से बाहर आकर सिगरेट पी रही होती है। तभी अपने सामने जनरल को देखकर वो बहुत डर जाती है। वो कहने लगती है जो हुआ है मैं समझा सकती हूँ। तब जनरल उसे अपनी बात बताने लगते हैं। कहते हैं मेरी पत्नी की तबीयत एक बार बहुत खराब थी, उसका इलाज रशिया में नहीं हो सकता था। एक अमेरिकन डॉक्टर उसका इलाज कर सकते थे, पर मेरी एजेंसी वालों ने ही मुझे इलाज कराने से मना कर दिया और मेरी पत्नी की मृत्यु हो गई। और तब से ही वो रशियन से नफरत करता था। उसके बाद वो अमेरिकन से मिल गया था। ये वही जासूस होता है जिसे रशियंस ढूंढ रहे थे, जिससे नैश पार्क में मिला था। जनरल कहते हैं तुम मुझे उनके हवाले कर दो, तुम पर कोई भी शक नहीं करेगा और तुम मेरी जगह ले सकती हो। डोमिनिका कहती है ऐसा करने से वो आपको जान से मार देंगे। वो कहते हैं एक न एक दिन तो हम सभी को मरना है, और यहाँ से चले जाते हैं। डोमिनिका भी हॉस्पिटल से बाहर निकल जाती है। वो रशियन एम्बेसी आई होती है जहाँ पर वो लोग उसे गिरफ्तार कर लेते हैं। डोमिनिका कहती है मुझे एम्बेसडर से मिलना है। एम्बेसडर से मिलकर वो कहती है आपको डायरेक्टर को कॉल करना होगा, उनसे एक सौदा करना होगा, जासूस के बदले मैं। जब वो मान जाएंगे तब डायरेक्टर को जासूस का नाम मैं खुद बताऊंगी। डोमिनिका डायरेक्टर से बात करके उन्हें जासूस का नाम बता देती है। डोमिनिका को रशियन एजेंसी एयरपोर्ट लाई होती है। एयरपोर्ट पर उसे नैश भी मिलता है। नैश कहता है तुम गलत कर रही हो। सामने से रशियंस जासूस के मुंह पर कपड़ा बांधकर उसे ले आए होते हैं। डोमिनिका कहती है मैंने जो किया है वो तुम समझ जाओगे। नैश रशियन से जासूस का चेहरा दिखाने को कहता है। चेहरे पर से कपड़ा हटाने पर देखते हैं उन्होंने डोमिनिका के अंकल इवान को पकड़ा होता है। ये देखकर नैश भी हैरान हो जाता है। इसका मतलब था डोमिनिका ने डायरेक्टर को इवान का नाम बताया था। नैश कहता है वो हमारा आदमी है, उसे आने दो। डोमिनिका नैश को गुड बाय कहती है। उसने अमेरिकन्स का ही साथ दिया होता है। फ्लैशबैक में दिखाते हैं डायरेक्टर ने इवान को बुलाया होता है। उसे कहते हैं हमें जासूस का नाम पता चल गया है, हमने जासूस के घर की तलाशी ली, उसमें बहुत सारा सामान ऐसा मिला जो नैश की तरफ इशारा करता है। डोमिनिका जब अपने अंकल के घर आई थी उसने नैश के बहुत सारे सबूत अपने अंकल के घर पर छोड़ दिए थे, जैसे नैश का ड्रिंक किया हुआ ग्लास। डायरेक्टर एक बैंक स्टेटमेंट भी दिखाते हैं जिसमें अमेरिकन्स ने ढाई लाख डॉलर्स डाले थे। डोमिनिका ने वो अकाउंट अपने अंकल के नाम पर ही खुलवाया था। डायरेक्टर कहते हैं खाता आपके नाम पर है, आप ही जासूस हैं। इवान उनसे कहता है मैं बेकसूर हूँ, मैंने कुछ नहीं किया। डायरेक्टर उसकी बात नहीं सुनते, उसे गिरफ्तार करवा देते हैं। उसके अंकल डोमिनिका से कहते हैं तुमने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। डोमिनिका कहती है आपने मेरे साथ क्या किया था, जिसका उनके पास कोई जवाब नहीं होता है। वो जैसे ही आगे बढ़ते हैं रशियन स्नाइपर उन्हें गोली मार देता है, उनकी मृत्यु हो जाती है और डोमिनिका को रशिया लाया जाता है। रशिया पहुंचने पर डोमिनिका का सम्मान किया जाता है। जनरल भी उसे देखकर खुश हो रहे थे। डोमिनिका उसी थिएटर में आज चीफ गेस्ट बनकर आई थी जहां पर वो डांस किया करती थी। डोमिनिका वहां से निकलकर अपने घर आ गई होती है। उसका टेलीफोन बजने लगता है। कॉल उठाने पर उसे पियानो बजने की आवाज आ रही थी जिसे नैश बजा रहा होता है। इसी के साथ ये मूवी यहाँ पर खत्म हो जाती है। इस मूवी में दिखाया जाता है कि एक शरीफ लड़की की जिंदगी उसी के अंकल बर्बाद कर देते हैं। जिस एजेंसी में वो काम करती होती है उसका सच जानने के बाद वो उसी एजेंसी को धोखा देती है। जो एजेंसी अपने देश और अपने देश के नागरिकों की रक्षा न कर पाए वो आखिर है ही किस काम की। इसी संदेश के साथ ये मूवी खत्म हो जाती है। आप लोगों को मूवी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मूवी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।